स्वागत है आप सभी का gs magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो प्यारे साथियों, Bihar Police इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट री एग्जाम यानी कि पुनर्परीक्षा जो Bihar Police इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए होने वाला है। और आप सभी जानते हैं इसके लिए आपका संभावित परीक्षा का तिथि भी आ गया है, सात अगस्त से आपका परीक्षा शुरू हो रहा है। ठीक है, यह डेट जो आप लोग देख रहे हैं सात अगस्त दो हज़ार चौबीस काफ़ी नज़दीक है और इतना कम समय में अब हम लोग लगातार प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे हैं, जिससे हर एक प्रश्न पहले की तरह रिवीजन हो जाए और माइंड में सेट हो जाए। तो आज के इस क्लास टेस्ट के माध्यम से हम लोग ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी रोशन आनंद सर के द्वारा यहाँ देख लीजिए Bihar Police क्लास टेस्ट के आज हम लोग हंड्रेड प्रश्न को सॉल्व करेंगे, जो आपके Bihar Police परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न इस टेस्ट से होंगे। ठीक है, तो आइए हम लोग इस टेस्ट को शुरू करते हैं। और टेस्ट शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि दो से तीन घंटा पहले आपको क्वेश्चन दे दिया गया था सॉल्व करने के लिए। उम्मीद करते हैं सीरियस स्टूडेंट प्रश्न को बना लिए होंगे। अगर आप प्रश्न बना लिए हैं तो आप लोग जरूर अपने ओ एम आर सीट को खोलिए और अपने आंसर को मिलाइए, ताकि आपका स्कोर पहले से कितना कम आ रहा है या पहले से कितना अधिक जा रहा है। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा समय व्यर्थ न करते हुए सेशन को शुरू करते हैं। सेशन शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्टेड प्रश्न जो ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी रोशन आनंद सर का टेस्ट है, वही पैड बैच का फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ सॉल्व करवाया जाता है। आइए हम लोग प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, सेशन को शुरू करते हैं। आप सभी जो भी प्रश्न ओ एम आर सीट पे सॉल्व किए हैं या अपने कॉपी पे सॉल्व किए हैं, आप लोग कॉपी और ओ एम आर सीट को खोल करके बैठ जाइए और ध्यानपूर्वक सारे प्रश्नों को आंसर को मिलाइए और आपका कितना स्कोर हो रहा है आप जरूर कमेंट के माध्यम से हमें बताइए। ठीक है, तो आप लोग पहले नंबर प्रश्न को देख लीजिए। पहले पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में कौन सा कथन अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम के संदर्भ में, यहां देखिए प्रश्न गलत कौन है, आपको गलत कथन का चयन करना है। ठीक है ना, तो अगर बात किया जाए ऑप्शन ए में जो कथन दिया गया है, बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। ध्यान रखिए अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट अधिनियम के तहत ही बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया। ठीक है, और याद कीजिए भारत के प्रथम गवर्नर जनरल जो बने थे लॉर्ड विलियम बेंटिक बने थे। कौन बने थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिए। ठीक है, तो पहला नंबर कथन बिल्कुल सही है।
दूसरे नंबर यानी कि ऑप्शन बी को आप लोग देखिएगा तो विधिक परामर्श हेतु गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य को शामिल किया गया, यह भी शामिल था 1833 के चार्टर एक्ट अधिनियम में, यानी कि ऑप्शन बी भी सही दिया गया है। ठीक है, आगे आप लोग देख लीजिए ऑप्शन सी को अगर आप देखिएगा तो इस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल को संपूर्ण देश के लिए एक ही बजट तैयार करने का अधिकार मिला, यह भी क्या है, सही है। यानी कि ए, बी और सी तीनों कथन 1833 के चार्टर एक्ट अधिनियम में इनकी चर्चा है। ठीक है, वही अगर आप देखिएगा ऑप्शन डी को तो इसके तहत छह नए पार्षद जोड़े गए जिन्हें विधान परिषद कहा जाता है। यह जो कथन दिया गया है बिल्कुल आपका गलत दिया गया है। इस कथन का संबंध अठारह अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट अधिनियम से नहीं है। देखिए प्रश्न में गलत पूछा गया था, तो अगर आप इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन डी लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। ठीक है, चलिए आगे देखिए दो नंबर प्रश्न को, संविधान सभा के सदस्यों के संबंध में कुल संख्या तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी, इनमें कौन सा सही सुमेलित है, कौन सा सुमेलित क्या है, सही है, इस बात को बताना है। देखिए ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि की संख्या दो सौ बानवे थी, सही है। चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों के प्रतिनिधि की संख्या चार थी, ए बी सी ए चार चीफ कमिश्नरी था। ठीक है, देसी रियासतों के प्रतिनिधि की संख्या जो थी तिरानवे थी, यह भी क्या है, सही है। यानी कि तीनों कथन सही दिया गया है, ऑप्शन डी में दिया गया है उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी होगा दो नंबर प्रश्न का सही जवाब। आप क्या लगाए हैं, आप जरूर अपने ओएमआर सीट में एक बार मिला लीजिए। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका तीन नंबर, और तीन नंबर प्रश्न को मिलान के तहत आपको चुनना है, और जितना ये पांचों पॉइंट दिया गया है काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का, सदस्यता की अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा 22 मई उन्नीस सौ उनचास को मिला था, यानी कि ए का संबंध हो जाएगा दो से, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। वही राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, बी का जो मिलान हो जाएगा यानी कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, बी का मिलान हो जाएगा तीन से। ठीक है, वही बात किया जाए राष्ट्रीय गान को कब अपनाया गया तो ध्यान रखिएगा यानी कि 24 जनवरी उन्नीस सौ पचास को, यानी कि सी का संबंध हो जाएगा एक से, सी का संबंध किससे हो जाएगा, एक से हो जाएगा। और संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुआ था तो 24 जनवरी 1950 को हुआ था, तो देखिए डी का संबंध हो जाएगा आपका यानी कि पांच से हो जाएगा। ठीक है, बाकी ई का संबंध किससे हो जाएगा तो ध्यान रखिएगा ई का संबंध हो जाएगा चार से। जब आप ऑप्शन को मिलाइएगा तो ए का दो, बी का तीन, सी का एक, डी का पांच और ई का चार, जो ऑप्शन सी में दिया गया है तीन नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका चार नंबर, स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल के संबंध में किसका मिलान गलत है? देखिए अगर एक तरफ विभाग दिया गया है, एक तरफ मंत्री, ठीक है। ध्यान रखिए श्रम मंत्री जो थे जगजीवन राम थे, ठीक है। रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे और ध्यान रखिएगा विधि मंत्री योगेंद्र नाथ मंडल थे, ठीक है। वही अगर रेलवे मंत्री का बात किया जाए तो जॉन मथाई नहीं थे, ए आसफ अली थे। कौन थे? आसफ अली थे। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देख ध्यान रखिए गलत पूछा गया है, गलत आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। चौथा का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका पांच नंबर, आठवीं अनुसूची के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि गलत कथन आपको बताना है। ध्यान रखिए भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का क्या है उल्लेख है, इस बात को ध्यान रखिए, ठीक है। ऑप्शन ए को देखिएगा तो इसमें भारत की बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है, बिल्कुल सही है, ठीक है। बी को देखिए, इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के तहत सिंधी भाषा को जोड़ा गया, यह भी सही है, ठीक है। सी को देखिएगा, कोंकणी, मणिपुरी यानी कि नेपाली, यानी कि नमक, याद रखने का तरीका क्या है, नमक, एन से नेपाली, म से क्या हो जाएगा मणिपुरी और क से क्या हो जाएगा कोंकणी, ठीक है। इसे जो है ना इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत जोड़ा गया, ठीक है। वही डी को देखिएगा, मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो, इसे इक्यानवेवा नहीं बानवेवा संविधान संशोधन दो हज़ार तीन के तहत जोड़ा गया था। तो यहाँ इक्यानवे नहीं होगा, क्या होना चाहिए बानवेवा संविधान संशोधन। गलत पूछा गया है, गलत आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आप लोग देख लीजिए अगला प्रश्न आपका क्या है। अगला प्रश्न अगर आप देखिएगा छह नंबर, तो किसका मिलान गलत है, गलत किसका मिलान है आप सभी को बताना है। ध्यान रखिए आप लोग, यानी कि ऑप्शन ए को उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की विधि संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। आगे आप लोग देख लीजिए, संसदीय विशेष अधिकार ब्रिटेन के संविधान से, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत सदस्य आयरलैंड के संविधान से, ठीक है। वही अगर बात किया जाए संघ एवं राज्य के बीच शक्ति का विभाजन ऑस्ट्रेलिया के संविधान से नहीं लिया गया है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा लिया गया, ठीक है ना। अगर बात किया जाए संघ एवं राज्य के बीच शक्ति का विभाजन, तो ध्यान रखिए आप लोग, इसका सही जवाब ऑस्ट्रेलिया नहीं कनाडा हो जाएगा, ठीक है। कनाडा से लिया गया है, डी गलत है, छह का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला आप लोग देख लीजिए सातवां नंबर प्रश्न, किसका मिलान गलत है, गलत किसका मिलान है इस बात को बताना है। गोवा की स्थापना उन्नीस सौ सतासी बिल्कुल सही है, त्रिपुरा की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर यह भी सही है, नागालैंड की स्थापना की अगर बात किया जाए तो उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था, यह भी सही है। लेकिन वही बात किया जाए मेघालय की स्थापना का, तो ध्यान रखिए आप लोग, एक अप्रैल, ध्यान रखिएगा एक अप्रैल 1970 को हुआ था, ठीक है, ना कि इकहत्तर को। देखिए इकहत्तर दिया गया है, यही मिलान क्या है, गलत है, तो सी आपका सात नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है देखिए आठ नंबर आपका, यानी कि समानता के अधिकार यानी कि मौलिक अधिकार से संबंधित अनुच्छेद दिया गया है। हमेशा मौलिक अधिकार से संबंधित आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। मौलिक अधिकार भाग किसमें है, तो तीन में है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो आठ नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिए आप लोग, अगर बात किया जाए समानता का अधिकार तो ध्यान रखिएगा समानता का अधिकार का संबंध हो जाएगा पांचवी से मेल होगा, अनुच्छेद चौदह से लेकर के अठारह, ठीक है, बात समझ में आई। चौदह से लेकर कितना हो जाएगा अठारह, यानी कि ए का संबंध हो जाएगा पाँच से, ठीक है। आगे देखिए अगर बात किया जाए स्वतंत्रता का अधिकार, तो स्वतंत्रता का अधिकार का संबंध हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप लोग, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस यानी कि बी का संबंध हो जाएगा आपका एक से होगा, ठीक है। बी का संबंध किससे होगा, तो एक से हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए अगर शोषण के विरुद्ध अधिकार देखा जाए तो शोषण के विरुद्ध अधिकार आपका हो जाएगा अनुच्छेद तेईस से चौबीस, यानी कि सी का मेल हो जाएगा दो से, ठीक है। वही अगर बात किया जाए डी का मेल, तो डी का मेल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा डी क्या है, तो धार्मिक स्वतंत्रता अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस तक हो जाएगा, ठीक है, यानी कि डी का मेल हो जाएगा आपका तीन से हो जाएगा, ठीक है। आगे आप लोग देख लीजिए, आगे अगर मैं बात करूं तो आगे है आपका शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, तो अनुच्छेद उनतीस से तीस तक यानी कि आपका ई का मेल हो जाएगा चार से, तो मिला लीजिए आप लोग ऑप्शन डी, ए का पाँच, बी का एक, सी का दो, डी का तीन और ई का चार। ऑप्शन नंबर डी आपके आठ नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है देखिए नौ नंबर मिलाइए, किस रिट के द्वारा किसी भी अधीनस्थ न्यायालय को यह निर्देश दिया जाता है कि वे अपने पास लंबित मुकदमे के न्याय निर्णयन के लिए उसे वरिष्ठ न्यायालय को भेजे, बताइए। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन ए लगाए हैं उत्प्रेषण, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। यह प्रश्न Bihar Police में पूछ भी दिया गया है, इस बात को ध्यान रखिएगा। जब आप लोग प्रीवियस ईयर प्रश्न को सॉल्व किए होंगे तो ये प्रश्न मिला होगा। दसवां नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चालीस किस सिद्धांत पर आधारित है? तो चालीस जो है ना, ध्यान रखिए आप लोग, अनुच्छेद चालीस का संबंध सीधा हो जाएगा आपका गांधीवादी सिद्धांत से। ऑप्शन नंबर डी। बताइए अनुच्छेद चालीस में क्या बताया गया है, कमेंट में आप सभी को बताना है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में किसने नीति निर्देशक सिद्धांतों को बैंक की सुविधा दे यानी कि उत्तर दिनांकित चेक कहा है? यानी कि यह कथन किसका है? तो यह जो कथन हो जाएगा ध्यान रखिएगा केटी शाह का हो जाएगा, ठीक है। KT Shah option number D अगर आप लगाए हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए बारह नंबर प्रश्न, प्रधानमंत्री को उनके कार्यकाल के साथ सुमेलित कीजिए। प्रधानमंत्री को उनके कार्यकाल के साथ क्या करना है? सुमेलित करना है। देखिए चौधरी चरण सिंह का कार्यकाल, चौधरी चरण सिंह का कार्यकाल अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि उन्नीस सौ उनासी से 80 तक हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ उनासी से कहाँ तक? 80 तक, ठीक है। यानी कि इनका मेल हो जाएगा तीन का एक हो जाएगा, ठीक है। वही एच डी देवगौड़ा का देखा जाए तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे तक, यानी कि बी का चार हो जाएगा, ठीक है। इंद्र कुमार गुजराल का अगर देखा जाए तो इनका संबंध हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे से अंठानवे तक, यानी कि सी का संबंध हो जाएगा पाँच से, ठीक है। चंद्रशेखर को देखा जाए तो नवासी से लेकर के नब्बे तक, ठीक है, यानी कि डी का संबंध एक से हो जाएगा। बाकी विश्वनाथ प्रताप सिंह बने तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ नब्बे से लेकर के इक्यानवे तक रहे थे, यानी कि ऑप्शन नंबर यानी कि ई का मेल हो जाएगा दो से, तो ऑप्शन ए का मेल इसका बिल्कुल सही है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे प्रश्न है, यह प्रश्न आपके Bihar Police जो पेपर लीक हुआ था उसमें पूछा भी गया था कि मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई। तो मानवाधिकार आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ, जब ऑप्शन नंबर सी में दिया गया उन्नीस सौ तिरानवे इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। आगे देखिए चौदह नंबर प्रश्न को, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत? तो ध्यान रखिएगा एक सौ दुवा संविधान संशोधन अधिनियम जो ऑप्शन बी में दिया गया, ठीक है ना। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, निम्नलिखित राज्यों में किसमें पंचायती राज संस्था नहीं है? पंचायती राज संस्था की शुरुआत ध्यान रखिएगा राजस्थान से हुआ है, राजस्थान के नागौर जिला, ठीक है ना। यह यानी कि चारों जो ऑप्शन दिया गया है किसमें पंचायती राज नहीं है? जैसे बिहार में पंचायत का चुनाव नहीं होता है, होता है, किसमें नहीं है? तो ध्यान रखिएगा नागालैंड में नहीं है, बाकी केरल, त्रिपुरा, असम में पंचायती राज है। आगे देखिए, राज्य के विधान परिषद के सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं। तो जो विधानसभा के द्वारा चुने जाते हैं ना, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एक बटा तीन, एक बटा तीन चुने जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए सत्रह नंबर प्रश्न, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से संबंधित प्रश्न पर कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि गलत कथन कौन सा है? तो गलत कथन हो जाएगा ऑप्शन डी, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का अवकाश ग्रहण करने की अधिकतम उम्र सीमा क्या है? पैंसठ वर्ष। क्या है? पैंसठ वर्ष, ठीक है। यह पैंसठ वर्ष बिल्कुल क्या है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के लिए है। किसके लिए है? सुप्रीम कोर्ट के लिए है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। इनकी उम्र सीमा कितना होता है? तो बासठ वर्ष होता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए अठारह नंबर प्रश्न को, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक निम्नलिखित का एक मित्र गाइड एवं मार्गदर्शक होता है? बताइए कौन सी समिति होता है? तो देखिए इस समिति का नाम हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि ऑप्शन नंबर यानी कि 18 का लोक लेखा समिति, ठीक है, लोक लेखा समिति ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आगे देखिए 19 नंबर प्रश्न को, उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन शामिल होते हैं? उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लोकसभा के सभी सदस्य शामिल होते हैं, ठीक है, और राज्य सभा के निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य भी शामिल होते हैं। विधान परिषद का कोई भी सदस्य क्या होता है, शामिल नहीं होता है। तो ऑप्शन देखिए ये आपके एक और दो ही आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए 20 नंबर प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार करें और असत्य कथन का चयन करें, यानी कि गलत कथन का क्या करना है, चयन करना है। उम्मीद करते हैं सारे प्रश्न को बहुत गहराई से आप लोग पढ़े होंगे और ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए जो लोग भी सही जवाब ऑप्शन नंबर ए स्थगन प्रस्ताव केवल विपक्षी दल के नेता ला सकते हैं, यही कथन क्या है, गलत है। बाकी बी और सी और डी में दिया गया कथन क्या है, बिल्कुल सही है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए साइंस के प्रश्न 21 नंबर, कोशिका का अचल संपत्ति किसे कहा जाता है? कोशिका का अचल संपत्ति किसे कहा जाता है, इस बात को आपको बताना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब अगर मैं बात करूं तो 21 का सही जवाब न्यूक्लिक अम्ल हो जाएगा, ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल हो जाएगा कोशिका का अचल संपत्ति, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए 22 नंबर प्रश्न को, ग्रेनम पाया जाता है, ग्रेनम किसमें पाया जाता है? तो ग्रेनम पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट ऑप्शन बी आपके 22 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए 23 नंबर प्रश्न को, केंद्रक के विभाजन को क्या कहते हैं? केंद्रक के विभाजन को क्या कहते हैं, इस बात को बताना है। तो केंद्र, केंद्रक के विभाजन को अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग, ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, कैरियोकिनेसिस कहा जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी तेईस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, यानी कि गलत कौन सा सुमेलित है, इस बात को आप लोग बताना है आप सभी को, ठीक है। तो ध्यान रखिए आप लोग, कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया का Bihar Police बिहार दरोगा में पूछा गया है। सबसे बड़ा अंग लवक यानी कि प्लास्टिड होता है। आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। बाकी जो दिया गया प्लेट कण यह एस्फीरोसोम को नहीं कहा जाता है, इस बात को ध्यान रखिए। यही कथन क्या है, गलत, यानी कि यही मेल डी वाला गलत दिया गया है, गलत आपसे पूछा गया है, गलत आपका प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए आप लोग, अगला प्रश्न है आपका पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर प्रश्न है आपका, ऑर्किड में यानी कि विलोमन उत्तक पाया जाता है, बताइए किस प्रकार के पाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा 25 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी मूलों में पाए जाते हैं, ठीक है ना। चलिए, मृदु ऊतक का प्रमुख कार्य आप सभी को बताना है। तो मृदु ऊतक का प्रमुख कार्य हो जाएगा भोज्य पदार्थ का संग्रहण करना, ठीक है। ऑप्शन ए आपके 26 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 27 नंबर प्रश्न है, चालनी नलिका तथा सहकोशिका पाई जाती है। चालनी नलिका तथा सहकोशिका किस प्रकार के ऊतक में पाई जाती है? तो ऑप्शन ए जो लोग भी लगाए हैं फ्लोएम में, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। चलिए 28 नंबर प्रश्न को देखिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हिस्टामिन एक प्रकार का प्रोटीन है जो भाग लेता है। तो हिस्टामिन जो भाग लेता है ना, ध्यान रखिएगा, एलर्जी प्रतिक्रियाओं में भाग लेता है। ऑप्शन नंबर बी आपके 28 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए 29 नंबर, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि गलत कथन कौन सा है? तो देखिए अगर गलत कथन की बात किया जाए तो 29 नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, वायरस में श्वसन क्रिया होती है, यह क्या है? गलत है, बिल्कुल क्या है? गलत है। इस प्रश्न, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। बाकी सभी वायरस परजीवी होते हैं, बिल्कुल सही जवाब है। वायरस भोज्य पदार्थों के लिए परपोषी पर निर्भर रहते हैं, बिल्कुल यह भी क्या है? सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए, एड्स का कारण है, एड्स का कारण आपको बताना है। तो एड्स का कारण काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। टी फोर लिम्फोसाइट की कमी आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर यानी कि ए में दिया गया, ठीक है। ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 31 नंबर, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प यानी कि विकल्प क्या है, सही नहीं है, गलत कौन सा है? तो गलत की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा आप लोग, रूबेला वायरस खसरा, बेरुला वायरस चेचक, बेरी यानी कि वेरीसेला वायरस जो हो जाएगा छोटी माता, वही ध्यान रखिएगा, यानी कि मिक्सो वायरस जो है ना, यानी कि प्लेग से संबंधित नहीं है, ध्यान रखिए आप लोग। अगला प्रश्न है आपका बत्तीस नंबर, युगलिना का प्रचलन अंग आपको बताना है। तो युगलिना का प्रचलन अंग जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा फेलेजिला, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है फेलेजिला आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, एलर्जी के दौरान बनने वाले प्रतिरक्षिया है क्या है? तो देखिए यह प्रश्न आपके Bihar Police में पूछा गया है, इसलिए ध्यानपूर्वक इस प्रश्न को समझिएगा। आईजीई ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, ठीक है। चलिए आगे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, शैवाल एक कोशिकीय जीव होते हैं, सही है। शैवाल बहुकोशिकीय होते हैं, यह भी सही है, मतलब एक कोशिकीय भी होते हैं बहुकोशिकीय भी होते हैं। सही कथन बताना है, दोनों कथन सही है, सी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। पैंतीस नंबर प्रश्न है, विकास की दृष्टि से प्रथम स्थलीय पौधा कौन है जिनमें जाइलम तथा फ्लोएम ऊतक पाए जाते हैं?
जाइलम तथा फ्लोएम ऊतक पाए जाते हैं। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब टेरिडोफाइटा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपके 35 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, 36 नंबर प्रश्न है, कपास किस कुल से संबंधित है? कपास का पौधा किस कुल से संबंधित है? तो कपास का पौधा मालवेसी कुल से संबंधित है। यह प्रश्न भी आपके बिहार पुलिस मद्य निषेध के एग्जाम में पूछा गया, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, व्हेल के हृदय में कितने चैम्बर है? जैसे मानव के हृदय में कितने हैं? चार चैम्बर है। उसी तरह व्हेल के हृदय में कितने चैम्बर होता है? तो व्हेल एक प्रकार की मछली है, ध्यान रखिएगा, और इसके चैम्बर में यानी कि इसके हृदय में चैम्बर क्या होता है? चार चैम्बर होता है। ठीक है, सी आपके सैंतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन एक मछली वर्ग का नहीं है? यानी कि मछली वर्ग कौन सा नहीं है? तो देखिए अगर मछली वर्ग नहीं पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा स्टार फिश क्या है, मछली वर्ग में नहीं आता। बाकी सौ फिश, पाइप फिश और गिटार फिश ये क्या है, मछली वर्ग में आते हैं। ठीक है ना। उनतालीस नंबर प्रश्न है, शीत निंद्रा शब्द की परिभाषा क्या है? बताइए उनतालीस का सही जवाब। तो कुछ जानवरों में सर्दियों के मौसम में कम उपापचय गतिविधियों की स्थिति ही क्या कहलाता है? शीत निंद्रा कहलाता है। ऑप्शन ए आपके उनतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न है आपका चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण में पौधा किस गैस का अवचूरण करता है? अवचूरण किस गैस का करता है, इस बात को आपसे पूछा गया है। तो अवचूरण जो करता है यानी ग्रहण जो करता है कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, और मानव क्या प्राप्त करता है? ऑक्सीजन गैस को प्राप्त करता है। ठीक है, तो ये आपके चालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। इकतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से वर्णक प्रकाश संश्लेषण में सहायक होता है? प्रकाश संश्लेषण में कौन सहायक होता है? तो देखिए प्रकाश संश्लेषण में अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिए आप लोग, क्लोरोफिल ए भी सहायक होता है, क्लोरोफिल बी भी, जेंथोफिल भी और कैरोटीनोइड्स भी सहायक होता है। चारों कथन सही है। डी आपके इस इकतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। बयालीस नंबर प्रश्न है, पाचन क्रिया के उपरांत क्या होता है? तो देखिए पाचन क्रिया के उपरांत ध्यान रखिएगा कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज, फ्रुक्टोज तथा लैक्टोज नामक सरल शर्करा में बदल जाता है। ठीक है, सही है। वसा वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल में परिवर्तित हो जाता है, यह भी सही है। प्रोटीन अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाते हैं, यह भी सही है। ठीक है, तीनों सही है। डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, इनमें से सभी। ठीक है, तैंतालीस नंबर प्रश्न देखिए, अमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो अमाशय में आप लोग ध्यान रखिएगा, अमाशय में जो एंजाइम पाया जाता है ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, यानी कि पेप्सिन नामक एंजाइम अमाशय में पाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे मिलाइए चौवालीस नंबर प्रश्न को, निम्नलिखित में किसकी कमी से पिलाग्रा रोग होता है? देखिए अगर आप लोग बारह पद बिहार दरोगा का जो मेंस का एग्जाम हुआ था उसमें आप लोग जा करके देखिए या पीटी के एग्जाम में देखिए, यह प्रश्न पूछा गया था कि पेलाग्रा रोग किसके कारण होता है। तो देखिए पेलाग्रा रोग जो होता है नियासिन, ऑप्शन भी सेम है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो डी आपके चौवालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए पैंतालीस नंबर प्रश्न, यानी कि बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे हो जाते हैं क्योंकि इसमें यानी कि उसमें बहुमूल्य है, किसकी अधिकता होता है? तो देखिए बासमती चावल, चावल जो है ना, ध्यान रखिएगा इमाइलोज के कारण क्या होते हैं, लंबे हो जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए छियालीस नंबर प्रश्न को, हृदय के धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए खनिज पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि पोटेशियम, ऑप्शन सी आपके छियालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न को, हृदय कांच यानी कि पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? तो देखिए यहाँ पर साइड दे करके आपसे पूछा गया है, तो सैंतालीस का सही जवाब बाएं फेफड़ा में पाया जाता है, ऑप्शन बी आपके सैंतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए अड़तालीस नंबर प्रश्न को, टिड्डा तथा तिलचट्टा में श्वसन किसके द्वारा होता है? तो टिड्डा हो या चाहे तिलचट्टा हो, ध्यान रखिएगा इनमें जो श्वसन होता है ना, यानी कि अड़तालीस का सही जवाब ट्रेकिया के द्वारा होता है, ट्रेकिया आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए यहाँ पर त्रिदली कंपाट, त्रिदली कंपाट पाए जाते हैं जो है कहाँ पाए जाते हैं और यानी कि यह स्थित कहाँ होते हैं, यह आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए यह जो स्थित होते हैं, ध्यान रखिएगा दायां आलिंद तथा निलय के बीच में क्या होते हैं, त्रिदली कपाट होते हैं, ठीक है। तो ये आपके उनचास नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला देखिए पचास नंबर, नेफ्रॉन के किस भाग में ग्लोमेरुलस अवस्थित रहता है? नेफ्रॉन के किस भाग में अवस्थित रहता है? तो भाग पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा बोमेन्स कैप्सूल में उपस्थित रहता है। डी आपके पचास नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। आगे देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न को, यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक आपसे पूछा गया है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब काफी इजी है, सभी लोग उम्मीद करते हैं लगा लिए होंगे और उम्मीद करते हैं सभी का सही होगा। न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी इक्यावन का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए बावन नंबर को, ल्यूमेन किसका मात्रक है? ल्यूमेन किसका मात्रक है? ल्यूमेन जो मात्रक है ना, ध्यान रखिएगा आप लोग बावन का सही जवाब ज्योति फ्लक्स का। अगर आप ईमानदारी पूर्वक इस टेस्ट के हंड्रेड के हंड्रेड प्रश्न को याद कर लेते हैं तो उम्मीद रखिए आपके Bihar Police के एग्जाम में इस केवल इसी टेस्ट सीरीज से चार से पांच प्रश्न आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो कार्य करता है ना, ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि यहाँ न्यूटन के नियम के संदर्भ में पूछा गया है, तो न्यूटन के नियम के संदर्भ में ध्यान रखिएगा तिरपन का सही जवाब ऑप्शन है न्यूटन का तृतीय नियम, यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहलाता है ना, तो ये आपके तिरपन नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा।
चौवन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक व्युत्पन्न परिणाम नहीं है, यानी कि व्युत्पन्न परिणाम कौन सा नहीं है। तो देखिए चौवन का सही जवाब द्रव्यमान, बाकी चाल घनत्व आयतन क्या है, है और नहीं कौन है, द्रव्यमान नहीं है, ठीक है, क्योंकि द्रव्यमान क्या है, एक प्रकार का ध्यान रखिएगा, यानी कि मूल मात्रक हो जाएगा, ठीक है, मूल राशि हो जाएगा। आगे देखिए यह प्रश्न भी बिहार दरोगा यानी कि मद्य निषेध के एग्जाम में पूछा गया था। गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान होता है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान कितना होता है, आपसे यह प्रश्न पूछा गया है। तो पचपन का सही जवाब छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति के जी स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा पचपन नंबर प्रश्न का सही जवाब। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखिए छप्पन नंबर प्रश्न है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिकतम मालूम पड़ता है? अधिकतम कब मालूम पड़ता है? तो अधिकतम मालूम पड़ता है जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर की ओर जा रही हो, ठीक है। चलिए तो बी आपके छप्पन नंबर प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए संतावन नंबर, लोटनिक स्थैतिक तथा सर्पी घर्षण के कारण बलों को व्यवस्थित किया जाए तो सही व्यवस्था होगी। सही व्यवस्था क्या होगी, यानी कि पहले कौन सा घर्षण आएगा, तो पहले जो आएगा ध्यान रखिएगा लोटनिक आएगा, उसके बाद सर्पिक, उसके बाद स्थैतिक, ठीक है। यानी कि संतावन का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए अंठावन नंबर प्रश्न को, यदि अभिलंब बल दोगुना कर दिया जाए, अभिलंब बल दोगुना कर दिया जाए तो घर्षण गुणांक कितना होगा। देखिए जब भी अभिलंब बल दोगुना होगा तो घर्षण गुणांक जो हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, समान रहेगा, ठीक है, समान रहेगा। चलिए उनसठ नंबर प्रश्न को देखिए, प्रक्षेप्य पथ का आकार होता है, प्रक्षेप्य पथ का आकार कैसा होता है, तो यह परवलयकार होता है। ऑप्शन सी आपके उनसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। आगे देखिए साठ नंबर प्रश्न, क्षैतिजता कुछ ऊंचाई पर जाते हुए एक बम वर्षक को पृथ्वी पर किसी लक्ष्य पर बम मारने के लिए उसमें बम तब गिराया जाए, यानी कि जाया गिराया, यहाँ देखिए गिराया जाना चाहिए, जाना चाहिए यहाँ पर होगा। देखिए उसे जो बम गिराना जाना चाहिए ना, ध्यान रखिएगा, यानी कि लक्ष्य के पीछे गिरना चाहिए, ठीक है। सी आपके साठ नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है इकसठ नंबर, भारत के कितने राज्य संघ सात यानी कि संघ क्षेत्रों की दो से अधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं, दो से अधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं। यह प्रश्न तो काफी इजी है, आप लोग बता भी सकते हैं, चार, ठीक है, चार आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, क्षेत्रफल के दृष्टि में भारत में तीन बड़े राज्य कौन है, तो क्षेत्रफल के दृष्टि में पूछा गया है तो हो जाएगा आपका राजस्थान हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, राजस्थान हो जाएगा, और उसके बाद हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। ऑप्शन ए आपके बासठ नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए तिरसठ नंबर, जम्मू से श्रीनगर को जोड़ने वाला दर्रा का है, का नाम बताना है। तो जम्मू से श्रीनगर को जो दर्रा जोड़ता है, ध्यान रखिएगा बर्नीहाल दर्रा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए आगे देखिए चौसठ नंबर प्रश्न को, नीचे दिए गए पूर्वांचल पहाड़ियों पर विचार कीजिए तथा पश्चिमी से पूरब की ओर लगाइए। पश्चिम से पूरब की ओर लगाना है, ठीक है, क्या लगाना है, पश्चिम से पूरब की ओर लगाना है। तो इस प्रश्न को आप लोग ध्यान रखिएगा, ध्यान यह रखिएगा कि पहले आएगा डाफला, ठीक है, उसके बाद मीरी आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा आपका अबोर, उसके बाद आएगा आपका मिसमी, उसके बाद पटकाई बम, ठीक है, जो तीन दो चार एक पाँच हो जाएगा, ऑप्शन सी चौंसठ का सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए पैंसठ नंबर प्रश्न को, बरेल श्रेणी का विस्तार निम्नलिखित में किस राज्य में नहीं है? नहीं है किस राज्य में, ध्यानपूर्वक हमेशा प्रश्न को पढ़िएगा। नहीं पूछा गया तो त्रिपुरा में नहीं है, नागालैंड, असम, मणिपुर में है, ठीक है। डी आपके पैंसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। आगे देखिए छियासठ नंबर प्रश्न को, यानी कि सही कथन का ही चयन करना है आपको, गलत कथन का इसमें भी चयन नहीं करना है। तो देखिए अगर बात किया जाए, सॉरी गलत उत्तर का चयन कीजिए, गलत उत्तर का चयन करना है, सही सॉरी सही उत्तर का चयन नहीं, गलत उत्तर का चयन करके आंसर बताना है। तो ध्यान रखिए आप लोग, यानी कि केदारनाथ, बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब मध्य हिमालय के अंतर्गत आते हैं, सही है। शिवालिक के नीचे भाग को तराई भाग कहते हैं, यह भी सही है। छोटा नागपुर स्थित रचाई का यानी कि रांची का पठार संप्राय यानी कि संप्राय मैदान का उदाहरण यह भी सही है। बाकी बात किया जाए उत्तरी सह्याद्री की सर्वोच्च चोटी कुद्रेमुख नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, यही क्या है, गलत कथन है आपका चौथा, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए सड़सठ नंबर प्रश्न को, निम्नलिखित में कौन एक सुमेलित नहीं है, यानी गलत कौन सा है। अगर बात किया जाए यानी कि गलत का, तो ध्यान रखिए आप लोग, कुचिकल जलप्रपात जो है ना बराही नदी पर है, जोंग या गरसोप्पा श्रावस्ती नदी पर, धुआंधार नर्मदा नदी पर, चुलिया जलप्रपात किस नदी पर है, तो ध्यान रखिएगा चुलिया जलप्रपात जो हो जाएगा ना चंबल नदी, आप लोग ध्यान रखिएगा, कौन सी नदी, चंबल नदी, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखिए अड़सठ नंबर प्रश्न को, निम्नलिखित में किस झील में वेलिंगटन द्वीप स्थित है। ऑप्शन आप लोग देख लीजिए इस प्रश्न के लिए, देखिए ऑप्शन आपके सामने है, बताइए अड़सठ नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि ऑप्शन सी बेमनाड झील, बेमनाड झील ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है उनहत्तर नंबर, प्रायद्वीपीय नदियों की लंबाई के अनुसार घटते क्रम में सजाइए। देखिए प्रायद्वीपीय भारत की ये चारों नदी दिया गया है और लंबाई के अनुसार घटते क्रम में, तो गोदावरी नदी का लंबाई हो जाएगा चौदह सौ पैंसठ, चौदह सौ कितना पैंसठ किलोमीटर, कृष्णा नदी की लंबाई हो जाएगा चौदह सौ किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद नर्मदा नदी की लंबाई हो जाएगा तेरह सौ बारह किलोमीटर और महानदी लगभग आठ सौ पचासी किलोमीटर, ठीक है। तो मिला लीजिए चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर के बाद चौदह सौ, तेरह सौ बीस और लास्ट में आएगा आपका महानदी। तो अगर आप ऑप्शन को मिलाइएगा तो देखिए ऑप्शन यानी कि नर्मदा, ठीक है, सॉरी गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा और क्या हो जाएगा महानदी। ऑप्शन ए आपके उनहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। सत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी नदी एक्सचूरी नहीं बनाती है? एक्सचूरी कौन सी नदी नहीं बनाती है? तो ध्यान रखिएगा एस्चूरी यानी कि डेल्टा कौन सी नदी नहीं बनाती है? तो ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि सत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ताप्ती, नर्मदा, मांडवी बनाती है, महानदी नहीं बनाती है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए इकहत्तर नंबर, भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा होती है। शीत ऋतु में जो वर्षा होता है, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न को भी Bihar Police में पूछा जा चुका है, ठीक है। यानी कि इकहत्तर का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, पश्चिमी विक्षोभ के कारण, ठीक है। आगे देखिए तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन होते हैं? तो तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने को अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा नवंबर दिसंबर होता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए तिहत्तर नंबर प्रश्न को, भारतीय मुद्राओं यानी कि मृदाओं में जिस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है वह क्या है? किस तत्व की कमी है? तो कमी अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी जस्ता की कमी है, ठीक है ना। आगे आप लोग देख लीजिए चौहत्तर नंबर प्रश्न को, तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो प्रयोग जो किया जाता है ना तेजाबी मिट्टी को, यानी कि यानी कि तेजाबी क्या अम्लीय मिट्टी को, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा लाइम का प्रयोग किया जाता है ऑप्शन नंबर ए को, ठीक है। आगे देखिए पचहत्तर नंबर, स्वतः जुताई वाली मिट्टी कौन सी है? तो काली मिट्टी जिसे रेगुर मृदा भी कहा जाता है, जो कपास के लिए उपयुक्त है, ठीक है, ऑप्शन सी में दिया गया है। छिहत्तर नंबर प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के विषय में किसने कहा था कि यह राष्ट्रीय विद्रोह नहीं है क्योंकि इस समय तक भारत में राष्ट्रवाद का विकास नहीं हुआ था? कथन यह किसका है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू का है। छिहत्तर का सही जवाब ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन द ग्रेट रिवोल्ट यानी कि पुस्तक के लेखक कौन है? बताइए इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हो जाएंगे बी आर सावरकर, यानी कि बी आर सावरकर का नाम आप लोग, सॉरी एक मिनट, अशोक मेहता, अशोक मेहता आपको आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए ब्रह्म समाज में पहली बार विभाजन, तो ब्रह्म समाज में पहली बार विभाजन अठारह सौ छियासठ में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ छियासठ, जो ऑप्शन नंबर सी आपके अठहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती का निधन कब और कहाँ हुआ? स्वामी दयानंद सरस्वती का निधन जो हुआ है ना अठारह सौ तिरासी में राजस्थान में हुआ है। कहाँ पर हुआ है? राजस्थान में हुआ है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। उनासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अस्सी नंबर प्रश्न है, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था? बताइए इस विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था? तो अस्सी का सही जवाब ऑप्शन ए स्वामी श्रद्धानंद ने करवाया था, ठीक है। ऑप्शन ए आपके अस्सी नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। इक्यासी नंबर प्रश्न है, दलित जाति के लोगों को मंदिर में प्रवेश दिलाने हेतु किस आंदोलन को आयोजित किया गया था? किस आंदोलन को आयोजित किया गया था? तो ध्यान रखिएगा वायकम सत्याग्रह, ऑप्शन ए आपके इकहत्तर नंबर, सॉरी इक्यासी नंबर, एट्टी वन नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है।
आगे देखिए बिरासी नंबर प्रश्न को, रहनुमाई माजदायन सभा में निम्न में से कौन संबंधित है? बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि आर के कामा दादा भाई नौरोजी एस एस बंगाली, ठीक है, डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। आगे देखिए तिरासी नंबर प्रश्न को, कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कुल कितने प्रस्ताव पारित हुए? तो कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में ध्यान रखिएगा जो कुल प्रस्ताव पारित हुए थे, यानी कि नौ प्रस्ताव क्या हुए थे, पारित हुए थे, ठीक है, ऑप्शन ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। आगे देखिए कांग्रेस के किस अधिवेशन के दौरान कादम्बिनी गांगुली ने कांग्रेस के मंच से कांग्रेस को संबोधित की थी? बताइए। तो यह जो अधिवेशन था ना, ध्यान रखिएगा चौरासी नंबर प्रश्न का सही जवाब इंपॉर्टेंट प्रश्न है, छठा अधिवेशन 1890। कमेंट में बताइए यह अधिवेशन कहाँ हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है पचासी नंबर, किसने कांग्रेस सम्मेलनों को तीन दिनों का तमाशा कहा था? किसने कहा था? तो तीन दिनों का तमाशा अश्विनी कुमार दत्त ने कहा था। ऑप्शन नंबर बी आपके पचासी नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है छियासी नंबर, होम रूल लीग आंदोलन के प्रथम सचिव। देखिए होम रूल लीग आंदोलन जो था ना, बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट दोनों के द्वारा चलाया गया है। तो देखिए यहाँ पर बाल गंगाधर तिलक के रिस्पेक्ट में आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा प्रथम महासचिव, प्रथम सचिव पूछा गया है, तो छियासी का सही जवाब एनसी केलकर, एनसी केलकर इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए, जबकि अध्यक्ष प्रथम कौन थे? तो जोसेफ बेसे, बेपेस, बे, बेप्टिस्टा थे, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए सतासी नंबर प्रश्न को, मंटिंग्यू घोषणा पत्र प्रकाशित हुआ, कब प्रकाशित हुआ था? तो यह घोषणा जो प्रकाशित हुआ था, ध्यान रखिएगा सतासी का सही जवाब ऑप्शन सी जुलाई 1918 में हुआ था, जो ऑप्शन सी में दिया गया है। आगे देखिए गांधी जी पहली बार जेल कब गए? तो गांधी जी पहली बार दक्षिण अफ्रीका में जो जेल गए थे, ध्यान रखिएगा आप लोग अठासी नंबर प्रश्न का सही जवाब 1908 में गए थे, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए नवासी नंबर प्रश्न, गांधी जी ने फिरोज शाह मेहता की तुलना किससे किया है? तो फिरोज शाह मेहता की तुलना ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यह कथन से संबंधित प्रश्न है, हिमालय से किया है। किससे किया है? हिमालय से किया है, जबकि गोपाल कृष्ण गोखले की तुलना गंगा से किया है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए नब्बे नंबर प्रश्न को, किसने कहा है कि भारतीय संस्कृति न तो पूरी तरह हिंदू है, न ही इस्लामी, न ही कोई और संस्कृति, यह किस, किसका समन्वय है, यानी कि समन्वयन है, ठीक है। तो यह कथन है महात्मा गांधी का, महात्मा गांधी का यह कथन है, ऑप्शन बी में दिया गया, ठीक है। आगे देखिए इक्यानवे नंबर प्रश्न को, हंटर आयोग में निम्न में से कौन भारतीय सदस्य सम्मिलित थे? तो हंटर आयोग में अगर देखा जाए तो देखिए चीमनलाल सीतलवाड़, शहजादा सुल्तान अहमद, जगत नारायण, जो जालियांवाला बाग हत्याकांड के जांच के लिए जो कमेटी बनाई गया था, ठीक है, तीनों थे। ऑप्शन डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है बानवे नंबर, सरदार उधम सिंह ने लंदन के किंग्स्टन हॉल में जनरल डायर, जनरल डायर को गोली मार करके हत्या कब की?
तो हत्या जो किए थे तेरह मार्च 1940 को किए थे, ऑप्शन नंबर यानी कि ये आपके बानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। तिरानवे नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन कांग्रेस द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे? कौन असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे? तो देखिए एनी बेसेंट, मोहम्मद अली जिन्ना और बिपिन चंद्रपाल, ये तीनों सहमत नहीं थे। ऑप्शन डी आपके उपयुक्त सभी तिरानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। चौरानवे नंबर प्रश्न है, सदा सदाकत आश्रम की स्थापना के लिए किसने जमीन दान दी थी? तो देखिए जमीन दो दान दिया था ना, खैरुल मियाँ ने दान दिया था। किसने दान दिया था? खैरुल मियाँ। ऑप्शन ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, जो पटना, पटना का दीघा नाम सुने हैं ना, वहीं पे। पंचानवे नंबर प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व गुजरात में किसने किया? तो गुजरात में जो किया था ना, ध्यान रखिए गुजरात से इसका नेतृत्व अबुल कलाम आजाद ने किया था। ऑप्शन बी आपके पंचानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। छियानवे नंबर प्रश्न है, करो बापू के नाम से किसे जाना जाता था? करो बापू के नाम से ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए गिरिपद चौधरी को जाना जाता है, ठीक है। आगे देखिए संतानवे नंबर प्रश्न को, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में प्रांतीय विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या था? कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या था, यह प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो कांग्रेस का चुनाव चिन्ह पीला बक्सा था। आज क्या है? पंजा छाप है, यानी कि हाथ छाप ऐसे देखे होंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है अंठानवे नंबर, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? गलत कौन है? तो पहला अगस्त घोषणा मंटेग्यू उन्नीस सौ सत्रह अठारह सही है। अगस्त प्रस्ताव लॉर्ड लिनलिथगो उन्नीस सौ चालीस सही है। अगस्त संकल्प महात्मा गांधी उन्नीस सौ चालीस नहीं उन्नीस सौ तैंतीस होना चाहिए, ठीक है। यही गलत दिया गया है, गलत आपका ऑप्शन सी है, ठीक है। आगे देखिए निन्यानवे नंबर, महात्मा गांधी के द्वारा मंदिर प्रवेश दिवस कब मनाया गया? तो मंदिर प्रवेश दिवस मनाया गया था आठ जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस को मनाया गया था, ठीक है। लास्ट प्रश्न हंड्रेड नंबर, भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहले कारखाना निम्न में से किस स्थान पर खोला था? तो पहला कारखाना जो खोला था ना, ध्यान रखिएगा सूरत में खोला था। कहाँ? सूरत आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। तो आज के इस प्रैक्टिस सेट में हम लोग सिलेक्टेड जो प्रश्न से Bihar Police के लिए हंड्रेड प्रश्न को कंप्लीट किए। अगर आप ईमानदारी पूर्वक इस सेट को सॉल्व किए होंगे तो आपका स्कोर कितना आ रहा है काउंट कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए। और डेली ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी रोशन आनंद सर के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के लिए हमारे साथ जुड़िए और दो हज़ार चौबीस में फाइनल Bihar Police में सिलेक्शन लीजिए, ठीक है। अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा, क्योंकि क्वेश्चन का pdf वहीं पर आपको मिलता है डिस्कशन से पहले, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं। सेशन समाप्त करने से पहले इस सेशन को लाइक शेयर जरूर आप लोग कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो आज के सेशन को समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।